दोस्तों आज आपके लिए में company का wire लेकर आया हूं इसका मैं दो size के wire लिये हैं मैंने एक ये 1mm का है और एक ये 4mm का है इन दोनों wire में आपको recovery दिखाऊँगा इन में live दिखाऊँगा आपको कितनी recovery पर कितना निकलेगा तो यहां काटा नजर आ रहा होगा आपको जीरो कर रहा है मैंने इसका वजन करता हूं इनका मैंने वजन करा है 100-100 ग्राम मैंने लिए है 100 ग्राम को हम एक पिलो पकड़ लेते हैं अब इसको छील कर दिखाऊंगा इसमें क्या निकलने वाला है इस तरीकी की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सुश्क्राइब जाते से जादे करें दोस्तों और घर बैठे आप रिकवरी शीख शक्ते हैं इस बिजनस को स्टार्ट करने के लिए रिकवरी का शीकना बहुत जादा जरूरी है तो इसलिए हमारे चैनल को जाते से जाते, फोलो करें दोस्तों, अब इस माल को मैं लेकर जाने वाला हूं अपनी मशीन पे, जो हम मशीने मैनुफेक्शरिंग करते हैं, केश ओन डिलीवरी मेरी मशीने हमेशा अवेलेबल रहती है, जो इस माल को दिखाऊंगा अपने बी पंदरा प्रो मोडल कर, चलते हैं मशीन के पास यह मशीन के पास हम आ चुके हैं इस मोडल का मैं नाम बता देता हूँ मेरा B15 प्रो मोडल है मेरा यह 1 mm से लेकर 40 mm तक काम करता है 1 से 8 mm शिंगल कट काम करेगा और 10 mm से लेकर 40 mm तक डबल कट पे काम करेगा 2 HP का मोटर होता है इसे करम्टन का अब इस माल को हम चला कर दिखाने वाले हैं इस तरीके से मेरी मशीन वायर के ओपर कट लगा देती है इससे कोपर निकलना बहुत आसान हो जाता है आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये कोपर निकल चुका है इससे साइड में रख देते हैं यहाँ पर अब पूरा तार हम चला देंगे यह देखो दोस्तों कितनी आसानी से मेरी मशीन ने इसके अंदर से कोपर निकाल दिया है आपको नजर भी आ रहा होगा वीडियो में यह देखें दोस्तों यह भी आसानी से पीवीची और कोपर 4 mm का बिल्कुल अलग हो चुका है इसको साइड में रख देते हैं आप एक कोपर को भी रख देते हैं एक अमें का तार देना जबी भी वायर चलाने से पहले मशीन की टैस्टिंग करनी जरूरी होती है तक कि हमारा कोपर तो नहीं कट रहा है या माल नहीं कट रहा है पीवीची कटी या नहीं कटी उससे पहले क्या करना होगा पहले छोट असा टूपड़ा मसीन पर टैस्टिंग कर लेंगे तो हमारी मशीन ने इस पर फस्क्लास काम कर रहा है आपको नजर भी आ रहा होगा इसके अंदर से निकाल कर दिखाने वाला हूं आपको पूपर कि यह देखिए एकड़ फस्क्लास निकल चुका है इसे साइड कर देते हैं अब यह जो हमने सो ग्राम लिया हुआ है इसको चील कर दिखाएंगे आपको इसके अंदर से कितना माल निकलेगा अब इस एक अब वाले को हम साइड कर देते हैं इसका वजन तोल कर दिखाता हूं मैं आपको इसमें कितना निकलेगा जब्बग 39 गिर्म हमारा go पर निकला है तो लगबग ऐपका जो पी वीसी जाएगा 25 P V siitä कि वोगी लगबग 75 परसेंट हमारे जो जाएगा पो पर जाएगा लगबग साथ रहारे 700 Gram हमारा एक प्लो में अब दोनों का साथ में वजन कर देता हूँ में लगबग 95 गिराम, 4-5 गिराम कम हो गया मशीन में कटने की वेज़े से, अब इसकी रिकवरी बता देता हूँ आपको, लगबग 48 गिराम यानि के 480 गिराम, 480 गिराम हमारा इसमें कोपर निकला है, 50% की रिकवरी हम एक एमेम में मान लेते हैं, आदर किलो हमारा पीवी सी जा जो रिकवरी फोर्मुला है, उसको जानना बहुत ज्यादा ज़रूरी है, इसलिए हमारे वीडियो को जादे से जादा देखें, वीडियो स्कीट करके न देखें, बहुत अच्छी तरीके से रिकवरी शीक है, घर बैटी आप रिकवरी सीख सकते हैं, इस बार मैंने जो माल तक आपको कंपणी का माल दिखाया अगली वीडियो में मैं आप arrib लिए Obrig हो इसलिये हमारे चैनल को जाटार्श जादे फोलु करें दोस्कों सभी lum हो याझ कि अ